Welcome back students, hopefully आप सब खैरियत से होंगे। और आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक करने लगे जो कि spherical mirror. स्टूडेंट आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्टूडेंट लास्ट लेक्चर में हमने ये देखा था कि कैसे जो है जो लाइट है वो एक प्लेन सरफेस या एक प्लेन मिरर पे जब टकराती है तो हमारे पास कैसे रिफ्लेक्शन का अमल होता है। कुछ हमने टर्म्स उससे रिलेटेड डिस्कस की थी जो कि बहुत ही ईजी टॉपिक था। आज वाला भी ईजी है, मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा फोकस करना है। आज हम देख रहे हैं spherical mirror, ये भी बहुत ईजी टॉपिक है। सबसे पहले हम समझते हैं कि स्फीयर और जो सर्कल है उसमें फ़र्क क्या है। स्टूडेंट अगर मैं यहाँ पे सर्कल की बात करूँ तो सर्कल जस्ट ये सर्कल है और ये टू डायमेंशंस में पड़ा हुआ है, यानी कि यहाँ पे एक्स एक्सिस है और एक यहाँ पे वाई एक्सिस है। यहाँ पे कोई आउट ऑफ the plane कोई चीज़ नहीं पड़ी हुई कि मैं यहाँ पे कहूँ आउट ऑफ the plane जो है ये बाहर दिख रहा है, तो मैं इसको ऐसे तो नहीं कह सकता ना कि ये 3D dimension में, क्योंकि तो बस डायरेक्ट इन दो सरफेस पे इसी प्लेन सरफेस पे ड्रॉ हो चुका है हमारे पास। तो ये होता है सर्कल। अब जो स्फीयर होता है स्टूडेंट कीप इन माइंड, वो हमारे पास लिख लो, वो हमारे पास 3D dimension में होता है। सर्कल 2 डायमेंशन में होता है और स्फीयर जो होता है वो 3 डायमेंशन में होता है। आप एक बॉल की एग्जांपल ले सकते हो, फुटबॉल की एग्जांपल ले सकते हो। तो वो क्या होता है, अगर हम फुटबॉल को देखें सामने से तो फुटबॉल हमारे पास एक्स प्लेन पे भी है, वाई प्लेन पे भी है, और पीछे अगर उसको हम देखें तो हमारे पास जेड प्लेन भी हमारे पास पड़ा हुआ होगा, और जिससे हमारा फेस हो गया और बाकी सारे जो ऑब्जेक्ट्स हो रहे वो हमारे पास क्या दिख रहे हैं, वो सब के सब हमारे पास 3D dimensions में। तो इसका मतलब ये कि जो स्फीयर होता है वो हमारे पास 3D dimension में होगा। यहाँ तक बात आ गई समझ। ओके, अब जो हम यहाँ पे spherical mirror जो हम पढ़ते हैं, ये हमारे पास एक स्लाइस होगा, एक सेक्शन होगा। किस चीज़ का सेक्शन होगा? वही जो स्फीयर बताया ना, इमेजिन करो एक फुटबॉल है। अब उस फुटबॉल में से अगर मैं एक पीस क्या कर दूं, बाहर निकाल दूं, और वो जो फुटबॉल से मैं एक पीस बाहर निकालूंगा स्टूडेंट, तो ऑब्वियसली बात है वो इस तरह करके क्या होगा, वो हमारे पास इस तरह, जिस तरह मैंने स्पून ली हुई है, इस तरह करके हमारे पास वो एक कर्व होगा या नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो ये देखो, अब हम आज वाला जो टॉपिक है उसमें हमने क्या कर लिया कि ये जो हमारे पास ये जो कर्व था ये पूरा एक सर्कल था, और उस सर्कल में से मैंने क्या कर दिया, ये एक जो पीस था इसको उठा के मैंने क्या लिया है, बाहर ले आया। Is it clear? अब इस बाहर को जब मिल रहा है, अब मैं इस पे क्या करूंगा, इस पे लाइट को हम स्ट्राइक करवाएंगे और लाइट को स्ट्राइक करवाने के बाद देखेंगे कि इमेज कहाँ बन रही है, ठीक है, इन्वर्टेड बन रही है, virtual बन रही है, रियल बन रही है, इरेक्टेड बन रही है। आज हम ये सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं और इसका ये डिफरेंट टर्म्स है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। ओके स्टूडेंट, तो spherical mirror होपफुली समझ आ गया हो कि हमने क्या कर ली, हमने एक पोर्शन स्लाइस ले लिया एक स्फीयर का, ठीक है, एक फुटबॉल, यानी कि ये एक असल में एक स्फीयर का हिस्सा था। अब हम आगे चलते हैं स्टूडेंट, हमारे पास दो टाइप्स हो सकते हैं spherical mirror के, ठीक है। अब कैसे दो टाइप हो सकते हैं, एक हो सकता है हमारे पास concave mirror हो सकता है, एक हमारे पास हो सकता है convex mirror.
बहुत ईजी है। और मिरर का मैंने आपको बताया था, मिरर और लेंस में फ़र्क ये है कि जो लेंस होता है वो एक ट्रांसपेरेंट मीडियम होता है, उसमें से पूरी पूरी लाइट गुजर जाती है, सिर्फ थोड़ा सा पोर्शन उसका रिफ्लेक्ट बैक होता है। जबकि जो मिरर होता है उसमें से लाइट गुजरती नहीं है, उसका हमने एक ना एक साइड क्या की होती है, पॉलिश की होती है, तो जब उसके साथ लाइट स्ट्राइक करते हैं तो सबकी सब ही रिफ्लेक्ट होती है। Is it clear? Done, okay. लेकिन यहाँ पे हमारे पास दो तरह के हमारे पास मिरर आ चुके हैं। एक आ गया कंकेव। स्टूडेंट अगर हमारे पास जो स्फेयर था वो अंदर से पॉलिश होगा, जिस तरह भी ये चम्मच है, अगर ये जो स्पून मैंने ली हुई है तो ये इसका जाहिर सी बात है, अगर एक स्फेयर था तो ये वाला जो हिस्सा है स्टूडेंट, ये वाला, ये इसका आउटर साइड है, ये इनर साइड नहीं है। लेकिन अगर मैं इसको फ्लिप कर दूं, अब ये जो अंदर वाली साइड आ गई, ये वाली, ये उस स्फेयर की देखो ना, अगर इस स्फेयर ड्रा करूं यहाँ पे मैं, तो ये उस स्फेयर का इन साइड है, अंदर वाला साइड है। तो अगर अंदर वाली साइड किसी भी स्फेयर के वो जो हमने पीस लिया स्लाइस का, वो पॉलिश होगा, तो उस हिस्से को हम क्या बोले, उस मिरर, उस तरह के मिरर को हम बोलेंगे कि वो हमारे पास concave mirror है। तो अगर अंदर वाला हिस्सा पॉलिश है जिस तरह स्पून का, तो अभी ये क्या है, ये मेरे पास concave mirror है। ओके, अगर हम इसको फ्लिप कर दूं, अब हमें पता है कि ये जो स्फेयर का आउटसाइड है, और अगर आउटसाइड वाला हिस्सा पॉलिश होगा, आउटसाइड वाला हिस्सा पॉलिश होगा स्टूडेंट, तो इस सिनेरियो में हम कहेंगे कि वो मेरे पास convex mirror है। यहां तक होपफुली दोनों में डिफरेंस भी समझ आ गया कि चम्मच के अंदर से कॉनकेव होगा, ठीक है, और बाहर से क्या होगा, कन्वेक्स हो जाएगा। Is it clear? Done. अब हम पढ़ते हैं कुछ टर्म्स जो हमारे पास रिलेट करती है spherical mirror से, ठीक है। आप फुल Focus रखना है, ठीक है, नहीं तो चम्मच देख लो, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अब ये यहाँ पे तो ज़ाहिर है मेरे पास बोर्ड है, तो ये बोर्ड लग रहा है कि आपको ये मैंने सर्कल ड्रॉ कर लिया, लेकिन ये वो सर्कल नहीं है, ये यही स्पून था और इस स्पून का मैंने ये हिस्सा रखा है। आपने ये ऐसे सोचना है कि ये एक बॉल टाइप, एक स्फेयर टाइप, मैंने ये क्या किया, एक सर्कल से ड्रॉ किया, एक स्फेयर टाइप। अब ये उसका एक हिस्सा यहाँ पे आ गया स्टूडेंट, और अगर मैं इस साइड पे देखूंगा तो ये कुछ इस तरह करके आएगा, ऐसा है कि नहीं, ये हिस्सा इस तरह और ये हिस्सा यहाँ, और ये पूरा हमने वो स्फेयर का स्लाइस ले लिया था, एक पीस ले लिया था। अब इसमें हम सब टर्म्स को बारी बारी डिस्कस करते हैं। अब वो जो स्फेयर है जिसका मैंने पीस लिया स्टूडेंट, एक फुटबॉल इमेजिन करो, और उसका जो बीच वाला जो सेंटर होगा, जो बीच वाला उस स्फेयर का सेंटर होगा, उस चीज़ को हम नाम बोलते हैं कि वो उसका सेंटर ऑफ कर्वेचर है। यानी कि पूरा ये फुटबॉल है, 3D आपने सोचना है, और उसका जो बीच वाला हिस्सा होगा यहाँ पे स्टूडेंट, वैसे तो ठीक ही बना, चलो गुजारा करो, ये जो बीच वाला हमारे पास है इस चीज़ को हम बोलते हैं, इसको हम सी से रिप्रेजेंट करते हैं, और ये सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं इसको। क्लियर? कोई रॉकेट साइंस नहीं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है। ये वही वो जो स्फेयर फुटबॉल था, अगर मैं उसके किसी भी हिस्से से देखूं, मान लो कि मैं यहाँ पे इस तरह लाइन ड्रॉ कर देता हूँ तो ये भी रेडियस कहलाएगा। हमें पता है जो हाफ होता है किसी भी सर्कल के अंदर से वो क्या होता है, वो रेडियस होता है। तो वो जो स्फीयर है, स्फीयर के सेंटर ऑफ कर्वेचर से मैं कहीं पे भी अगर जा रहा हूँ तो वो क्या कहलाएगा, वो रेडियस कहलाएगा। और जो रेडियस को हम यहाँ पे किससे लिख देते हैं, हम यहाँ पे रेडियस को आर से लिख देते हैं। मैं कहीं पे भी ले सकता हूँ, ये भी रेडियस है, ठीक है सर। रेडियस तो हर तरफ सेंटर से बीच में से जो भी हाफ होगा वो रेडियस होगा। तो ये मेरे पास आ गया रेडियस भी, आपको समझ आ गई। मैं ये बाकी वाली हटा देता हूँ, आप कंफ्यूज ना हो जाए। तो बस ये वाला हमारे पास क्या आ गया, रेडियस आ गया, क्लियर, ओके। इसको भी एक सेकेंड के लिए मैं यहाँ पे हटा रहा हूँ। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट हमारे पास पोल क्या होता है, ठीक है। तो ये पोल ये होता है कि जो हमने वो जो स्लाइस पीस लिया हुआ था ना, जिस तरह ये मैंने एक स्लाइस यहाँ पे ले लिया था, ये वाला स्लाइस हमने ले लिया। अब इस स्लाइस का अगर मैं आपसे पूछूं, इस स्लाइस की जो आउटर साइड है, ठीक है, या जो इनर साइड हो या जो आउटर साइड है, इसका जो मिड पॉइंट कहाँ पे है। अगर हम बाहर वाली साइड पे आपने लेना है, सॉरी बाहर वाला जो हमारे पास पार्ट है उसका मिड पॉइंट कहाँ है, तो अगर ये और ये हिस्सा है तो इसका मिड होगा कहीं पे, यहाँ पे होगा इसका मिड, ऐसा है कि नहीं, क्योंकि ये इस लेंथ की दोनों का क्या बीच में मिड है। यानी कि जो हमने स्लाइस पार्ट लिया था उसका जो मिड वाला हिस्सा होगा वो हमारे पास क्या कहलाता है, वही हमारे पास स्टूडेंट कहलाता है पोल कहलाता है, इसको वर्टिस भी बोलते हैं और पी से हमने रिप्रेजेंट करना है। अब ये अगर मैं यहाँ पे इसी स्पून को यहाँ पे ऐसे करके रख दूँ स्टूडेंट, ये आपके सामने, ठीक है, और ये जो बाकी हिस्सा है इसको मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे इस तरह करके मैं थोड़ा हटा रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। और ये वो सारा हमने क्या ले लिया, हिस्सा ले लिया। मैं इस सबको यहाँ पे प्रोजेक्शन टाइप रख देता हूँ तो आपको समझने में आसानी होगी। अब यहाँ पे हमने ये वो स्लाइस ले लिया। अब अगर मैं इस स्लाइस को देखूं, इस पूरे स्लाइस को, इस और इस हिस्से को, यहाँ तक जो हमने हिस्सा लिया है, तो इसका मिड कुछ यही बन रहा होगा इस दोनों हिस्सों का। तो ये जो मिड होगा इसी को हमने नाम दे दिया कि ये हमारे पास क्या होता है, पोल होता है, इसको हम पी से लिखते हैं। अभी तक मुझे नहीं लगता कि कुछ समझ ना आया हो, ठीक है। बहुत ईजी, बहुत आराम से मैं समझा रहा हूँ, डेमोस्ट्रेट कर रहा हूँ प्रैक्टिकली भी साथ साथ, ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो और ज़्यादा देर तक आपको याद रहे। नेक्स्ट हम देखते हैं प्रिंसिपल एक्सिस क्या है। कोई चीज़ इतना मुश्किल नहीं है प्रिंसिपल एक्सिस। देखो ये एक स्ट्रेट लाइन होती है जो कि हम ड्रा करते हैं पोल से किसकी तरफ, सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजर के आगे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं स्टूडेंट इसको देखो, यहाँ पे अगर ये मैं पोल की एक लाइन ड्रॉ करूँ, पोल से एक लाइन ड्रॉ करूँ जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से गुजर के आगे चली जाए, ठीक है। अभी आपने जहन में स्फीयर रखना है, ये उस स्फीयर का हिस्सा है, सर्कल मत समझना, ये बस जहन में बिठा के रखो, इमेजिन करो एक स्फीयर था, एक स्फीयर से हमने पार्ट लिया, ठीक है। तो ये उसके अंदर से जो एक लाइन गुजर जाती है, इसी चीज़ को हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक हो गया। ये हमारे पास आ गया principal axis, clear, okay. Next देख लेते हैं हम क्या हमारे पास स्टूडेंट। नेक्स्ट हमारे पास आता है प्रिंसिपल Focus क्या होता है, ठीक है। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रिंसिपल Focus क्या है हमारे पास स्टूडेंट। हमारे पास डिफरेंट तरह की जो होती है, जो लाइन हमारे पास when beam of light is parallel to the principal, it can be converged and divert at a specific point which is known as principal focus, ठीक है। तो अगर हमारे पास कोई ऐसी बीम ऑफ लाइट हो जो कि क्या कर रही हो, जो कि पैरेलल जा रही होगी, देखो स्टूडेंट ये इस वक्त मेरे पास लाइट है, ठीक है, और यहाँ पे जो बीम ऑफ लाइट है, अगर ये एक मिरर है, ये मिरर का मैंने देखो ना स्लाइस लिया हुआ है, ठीक है, और इसके बिल्कुल अगर ये देखो, अगर मैं लाइट को यहाँ पे स्ट्राइक करवा रहा हूँ तो अभी हम देख रहे हैं जो हमारे पास जो प्रिंसिपल एक्सिस है, ये जो लाइन है ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। अगर मैं इस प्रिंसिपल एक्सिस को थोड़ा बाहर निकाल दूं आपको समझाने के लिए कि ये देखो प्रिंसिपल एक्सिस की लाइन ऐसे जा रही है ना, ठीक है, और मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रखता हूँ इस जगह पे, अगर मैं एक ऑब्जेक्ट रख रहा हूँ जस्ट समझाने के लिए, और इस ऑब्जेक्ट से एक लाइट निकलती है और जो लाइट है वो पैरेलल है। देखो अगर इस लाइट को मैं देखूं, ये पैरेलल किसके पैरेलल है स्टूडेंट, ये पैरेलल है इस वक्त हमारे पास किसके पैरेलल है, इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है। तो अगर जब भी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल एक लाइन जाएगी तो वो या तो कन्वर्ज हो जाएगी, अगेन रिपीट, या हमारे पास क्या हो जाएगी स्टूडेंट, कन्वर्ज हो जाएगी। कन्वर्ज का मतलब क्या होता है कि सब जो होंगी आपस में मिल के एक पॉइंट पे आ जाएगी, क्लियर, या कन्वर्ज हो जाएगी या फिर डाइवर्ज हो जाएगी। डाइवर्ज का मतलब क्या होता है हमारे पास, डिफरेंट हिस्सों में निकल जाना, ठीक है। अगर तो वो कन्वर्ज हो जाएगी और एक पॉइंट पे सारी लाइट्स आके मिल जाएगी, उस पॉइंट को हमने नाम बोला होता है प्रिंसिपल Focus भी बोलते हैं और Focus पॉइंट भी बोलते हैं। इसको हम मजीद समझते हैं, ठीक है। देखो अभी मैं यहाँ पे ये जो साइड ले रहा हूँ मिरर का स्टूडेंट, इसका मैं अंदर वाला हिस्सा क्या ले रहा हूँ, पॉलिश ले रहा हूँ, और बाहर वाला हिस्सा पॉलिश नहीं ले रहा, ठीक है। तो हम यहाँ पे इसको अगर देखें इस हिस्से को स्टूडेंट, यहाँ से हम इधर देख लेते हैं स्टूडेंट, देखिएगा यहाँ पे अगर मैं इसका ऐसे कहते हैं कि इसको बाहर वाला हिस्सा पॉलिश ले लेते हैं, ये बाहर वाला हमने क्या ले लिया, हिस्सा पॉलिश ले लिया, जो ग्रीन कर रहा हूँ वो पॉलिश हिस्सा है हमारे पास, क्लियर स्टूडेंट। और अगर मैं इसी को ही अगर मैं अंदर से पॉलिश करूँ तो अंदर से जो मैं पॉलिश करूँगा वो मैं रेड से कर रहा हूँ ताकि थोड़ा सा डिफरेंट तो हो ना बीच में। तो हमने अब ये ऐसा किया कि एक स्फीयर के अंदर हमने दो मिरर्स ले लिए, जिस तरह बुक में लिया हुआ है, ठीक है। मेरे पास जगह भी कम है, पर मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को यहाँ पे इस चीज़ की समझ आ रही होगी। और मैं यहाँ पे इसके बैक साइड पे ऐसे कर देता हूँ ताकि हमें समझ आ जाए कि देखो अगर मैं यहाँ पे इसको ऐसे ऐसे कर देता हूँ, इसका मतलब ये है कि इसका जो लेंस है उसका ये वाला अंदर वाला हिस्सा क्या है, पॉलिश है। और यहाँ पे अगर मैं ऐसे ऐसे कर देता हूँ तो मुझे पता लग जाएगा कि इस वाले लेंस का बाहर वाला हिस्सा क्या है, पॉलिश है। अंदर वाला हिस्सा पॉलिश, बाहर वाला हिस्सा पॉलिश। पहले तो ये समझो ना, जो बाहर वाला हिस्सा पॉलिश था स्टूडेंट, कौन सा मिरर था वो? यस वेरी गुड, वो हमारे पास कनकेव था। तो यानी कि ये एक ही मिरर में मैं दो मिरर लेके कंसीडर कर रहा हूँ, बुक में जिस तरह कंसीडर किया हुआ है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, समझ आ रही है प्रॉपर, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह रहे हैं कि ये जो साइड है मिरर की, ये मेरे पास कौन सी मिरर है, ये हमारे पास कन्वेक्स सॉरी convex mirror है हमारे पास ये, डन। और हमारे पास ये वाला जो मिरर है ये कौन सा है, ये कन्वेक्स है। ओके, शायद मैंने पहले गलत बोल दिया था तो उसको ज़रा ठीक कर लेना, ठीक है, ये हो जाता है स्लिप। अच्छा, ओहो क्या कर रहा हूँ मैं, ये हमारे पास आ गया कनकेव आ गया, डन, कन्वेक्स और कनकेव, डन। अच्छा, अब यहाँ से हम क्या करते हैं, इस हिस्से से यहाँ पे हम एक लाइट स्ट्राइक करवाते हैं स्टूडेंट। अब क्योंकि इसका बाहर वाला हिस्सा हमारे पास क्या है, इसका बाहर वाला हिस्सा पॉलिश है, तो जो मैं यहाँ से लाइट बीम स्टूडेंट पास करवा रहा था इस तरह के मिरर से जो बीम पास करवाऊंगा, तो ऑब्वियसली बात है जब यहाँ स्ट्राइक करेगी, जिस तरह मैंने, आप इधर भी देख सकते हो कि मैंने ये स्पून का बाहर वाला हिस्सा जो पॉलिश था इस पर जब मैं लाइट स्ट्राइक करवा रहा हूँ तो देखो रिफ्लेक्ट होके लाइट कहाँ जा रही है, आगे जा रही है। इसका मतलब जो यहाँ से बीम ऑफ लाइट गई, गौर करना स्टूडेंट यहाँ पे ज़रा, ठीक है, इसका मतलब क्या हो रहा है कि यहाँ से जो हमारे पास, मैं ये वाला ले लेता हूँ, एक लाइट की बीम गई थी इस तरह करके, ठीक है, ये लो जी, ये वो बीम गई, वो यहाँ से लग के रिफ्लेक्ट हो जाएगी और रिफ्लेक्ट होके कुछ हमारे पास इस तरह करके लाइट की जो बीम होगी ना वो यूं चली जाएगी। ऐसा है कि नहीं, एग्री करते हो कि नहीं करते, अभी करके भी दिखाया आपको, क्लियर। अच्छा, अब जब यहाँ से रिफ्लेक्ट करके आगे चलेगी, इसका मतलब ये है कि जब भी हमारे पास कोई भी ऐसी लाइट की जो रे होगी जो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस होगी, वो जब भी स्ट्राइक करेगी convex mirror पे तो वो डाइवर्ज हो जाएगी। ये देखो डाइवर्ज हो रही है, हमारे पास कन्वर्ज नहीं हो रहा, अभी यहाँ पे हमारे पास डाइवर्ज हो रहा है। Is it clear? Done, okay. अब यहाँ पे जब ये स्ट्राइक कराई तो ये डाइवर्ज होगी। अब सेम हम यहाँ पे सिनेरियो देखते हैं इस वाले का भी, ये जो हमारे पास ये वाला हिस्सा है, पर पहले मैं शायद इसी को मुझे ख़त्म कर लेने दीजिए। अब हम करेंगे क्या स्टूडेंट, एक और यहाँ पे अगर मैं लाइट को, एक और लाइट की बीम मैं लेकर जाता हूँ, लेकिन वो भी क्या है, वो पैरेलल ही है। देखो ये भी पैरेलल थी प्रिंसिपल एक्सिस के, और ये भी क्या है, ये भी पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के। तो ये भी क्या कर जाएगी, जब यहाँ स्ट्राइक होगी तो ये भी हमारे पास डाइवर्ज कर जाएगी कुछ इस तरह करके, ठीक हो गया। इसका मतलब ये हो रहा है कि जितनी भी मैं लाइंस यहाँ पे ड्रॉ करूंगा वो क्या हो रही है, डाइवर्ज हो रही है। और अगर मैं नीचे से एक बीम इस साइड पे अगर मैं स्टूडेंट स्ट्राइक करवाता हूँ तो वो हमारे पास नीचे की तरफ हमारे पास चली जाएगी। ऐसा है कि नहीं है। अब ये जो सारी लाइंस है स्टूडेंट, ये एक पॉइंट पे क्या करेगी, ये एक हम इमेजिन करते हैं कि ये बिहाइंड the mirror क्या हो रही है, एक आपस में मिल रही होंगी। यानी कि मैं कह दूंगा कि ये जो लाइन है ये हमारे पास कुछ यहाँ पे मिलेगी, और ये जो लाइन है ये भी मेरे पास आके यहाँ पे यूँ करके, जब आप इसको स्केल से लगाएंगे तो प्रॉपर आपको मिल जाएगा वो पॉइंट। अब जिस पॉइंट पे ये सारी लाइन स्टूडेंट क्या हो रही है, मिल रही है, मैं यहाँ पे ढेर तरह की लाइनें यहाँ पे ड्रॉ करूँगा और ढेर तरह की जो लाइंस होगी वो हमारे पास आ जाके इस पॉइंट पे क्या करेंगी, वो लाइंस जो पैरेलल जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के, वो एक ही पॉइंट पे आके मिलती है, ठीक है, इस पॉइंट पे। ये हमने इमेजिन कर ली, हमने बैक साइड पे खुद ही क्या कर दिया, क्योंकि ये ऊपर वाली लाइनें तो डाइवर्ज होगी तो कभी नहीं मिलेगी, तो यहाँ पे हम इसको पीछे की तरफ क्या कर देते, एक्सटेंड कर देते, प्रोजेक्शन ड्रॉ कर देते कुछ इस तरह करके, और ये लाइंस यहाँ पे आके क्या कर रही होंगी, हमारे पास मिल रही होंगी। वो पॉइंट जहाँ पे सारी लाइंस मिल रही है उसी को हम क्या बोलेंगे, उसी को हम बोलेंगे फोकस पॉइंट या हम उसको प्रिंसिपल फोकस भी बोल सकते हैं। मुझे होपफुली यहाँ तक आप सबको जो है समझ आ गई होगी बात, क्लियर। ये हो रहा था हमारे पास कन्वेक्स में, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे आ जाऊँ कनकेव वाले में हमारे पास आ जाऊँ तो स्टूडेंट्स कॉमन सेंस की बात है, मैं इसको यहाँ पे दोबारा से ज़रा ड्रॉ कर रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि हम अब की बार लाइट यहाँ से तो नहीं मैं पास करवाऊंगा ना, इसके उस हिस्से पे पास करवाऊंगा लाइट स्टूडेंट जिस हिस्से में हमारे पास उसका पॉलिश हिस्सा है। अगर मैं पीछे से रफ हिस्से पे लाइट स्ट्राइक करवाऊंगा तो कहीं पे भी नहीं जाएगी। तो ऑब्वियसली बात है मुझे इसकी तो ये जो कॉनकेव है इसकी लाइट हमें यहाँ से इसके ऊपर क्या कराना पड़ेगा, उसके ऊपर हम क्या कहते हैं स्ट्राइक करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पे जगह कम है तो मैं यहाँ पे इसको थोड़ा सा इधर दोबारा से ड्रॉ कर लेता हूँ। मान लो कि ये वो अंदर वाला क्या कर दिया मैंने हिस्सा बना दिया, ये अंदर ये इसका पॉलिश हिस्सा, ठीक है स्टूडेंट, ये इसका पॉलिश हिस्सा हमने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, ओके। और ये जो है इसका बैक यानी कि आउटर जो बाहर वाला हिस्सा है जो कि पॉलिश नहीं है, और अंदर वाला हिस्सा यहाँ पे क्या है पॉलिश है, तो हमें पता लग गया कनकेव है। अब कनकेव में भी हमने क्या कहा था, इसका जो मिड होगा यहाँ पे वो क्या कहलाता है, वो सेंटर ऑफ कर्वेचर कहलाता है, क्लियर। अब सेंटर ऑफ कर्वेचर से पीछे यहाँ पे ये सेंटर ऑफ कर्वेचर जिसके बीच में से लाइन गुजरती है उसको हम क्या बोलते हैं स्टूडेंट, वो हमारे पास प्रिंसिपल एक्सिस होता है। ये वो प्रिंसिपल एक्सिस आ गया जो पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजर के जा रहा होता है। अब मान लो मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट रख रहा हूँ स्टूडेंट इस जगह पे, और इस ऑब्जेक्ट से एक स्ट्रेट लाइन जो है एक लाइट की पास करवाता हूँ, और पास करवाने के बाद उसको मैं स्ट्राइक करवा देता हूँ इस मिरर के साथ, ठीक है। तो क्या होगा, अब देखो ज़रा, यहाँ से वो लाइट जा रही है, गौर से देखना। अब स्टूडेंट यहाँ से जब वो लाइट गई, ठीक है, ये हमारे पास लाइट गई, यहाँ टकराई, अब टक्कर के डाइवर्ज होगी या कन्वर्ज हो जाएगी, बताओ। अब वो कन्वर्ज हो जाएगी, सब की सब क्या हो जाएगी, मिल जाएगी। डाइवर्ज का मतलब तो होता है फैल जाना, यहाँ पे फैल रही थी और हमने बैक एंड पे देखा कि उसका कोई ना कोई फोकस पॉइंट होगा। Is it clear, बात आ रही है ना समझ, ओके। अब यहाँ पे क्या होगा स्टूडेंट, यहाँ पे हमारे पास जब यहाँ स्ट्राइक करेगा तो अब क्या हो जाएगा, वो कन्वर्ज हो जाएगा, ठीक है, यानी कि यहाँ से स्ट्राइक करने के बाद वो एक ऐसे पॉइंट से गुजर के आ जाएगी लाइट। अब ये पॉइंट जहाँ पे वो सारी लाइंस क्या होंगी, जो पैरेलल जा रही थी, जो पैरेलल लाइट रेज जा रही थी, किसके, ये कौन सा एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस के, और वो उस पॉइंट पे जो सारी रेज मिलेंगी उसको हमने नाम दे दिया कि फोकस पॉइंट है, फोकस पॉइंट भी कह सकते हो और उसको प्रिंसिपल फोकस भी कह सकते हो। मैं एक और लाइट रेज यहाँ पे लेके जाता हूँ स्टूडेंट इस जगह से, तो अगर मैं यहाँ पे इसको लेके जाऊँगा ऐसे करके, ठीक है, तो जब यहाँ टकराएगी ना इस जगह पे तो ये गुजरेगी इसी पॉइंट में से ही हमारे पास क्या कर रही होगी, गुजर रही होगी। सारी लाइट रेज जो पैरेलल जा रही है स्टूडेंट वो इसी पॉइंट से गुजरेगी। That's why इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया कि ये जो पॉइंट है ये हमारे पास आ गया प्रिंसिपल फोकस। और कन्वर्ज किस में हो रहा है स्टूडेंट, कन्वर्ज हमारे पास ये कनकेव बनाया मैंने, कनकेव में लाइट्स जो होती है वो हमारे पास क्या हो रही है, लाइट हमारे पास कन्वर्ज हो रही है। और ये वाला जो हिस्सा मैंने बनाया इस साइड पे, ये हमारे पास क्या आ रहा था, ये हमारे पास डाइवर्ज कर रहा था, ठीक है। तो होपफुली यहाँ तक बात तुम लोगों को समझ आ गई होगी। Then okay, last देखते टर्म हमारे पास फोकल लेंथ क्या होता है। स्टूडेंट फोकल लेंथ हमारे पास जो है, जो पोल से लेके फोकस पॉइंट लेंथ तक जो डिस्टेंस होता है उसी को आप नाम बोल देते हैं कि वो फोकल लेंथ है। ये बहुत ईजी था, इसमें कुछ ना रॉकेट साइंस नहीं है। तो मान लो इस केस में कनकेव के केस में स्टूडेंट यहाँ से लेके जो यहाँ तक का जो डिस्टेंस था, ये पोल बाहर तक पोल, ठीक है, इसको हम नाम दे देंगे फोकल लेंथ और ये एफ से लिखेंगे। और क्योंकि एक लेंथ है तो लेंथ हम किस में लेते हैं स्टूडेंट, मीटर में लेते हैं। तो हमें ये भी पता चल गया जो हम फोकल लेंथ होता है वो किस में मेजर करेंगे, वो हम मीटर में मेजर करेंगे। तो इस सेंस में ये इसका फोकल लेंथ है। इधर अगर देखूं क्योंकि ये कन्वेक्स है, ठीक है, कन्वेक्स का आउटर साइड होता है हमारे पास, तो यहाँ से लेके जो पोल से लेके ये जो जहाँ पे सारी लाइट्स हमारे पास डाइवर्ज हो रही थी, जो वो पीछे हमने इमेजिन करके यहाँ पे लेकर आया, इस पॉइंट तक हम इसको नाम दे देंगे फोकल लेंथ है एफ, और हम किस में मेजर करेंगे, मीटर में मेजर करेंगे। स्टूडेंट यहाँ तक इसको आप लिख लीजिए, ये जो हमने नीचे चीज़ें बनाई, क्योंकि अभी मैं इसको इरेज कर दूंगा। और अब हम ये देखेंगे कि कैसे जब मैं इमेज को यहाँ पर रखूँगा तो इमेज कहाँ पर फॉर्म होगी, रियल होगी, virtual होगी, इरेक्टेड होगी, क्या बन रही होगी इमेज। तो सारी अभी चीज़ें हम इसमें डिस्कस करेंगे क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर ऑब्जेक्टिव वाइज के लिए वो बहुत ही ज़रूरी है। तो हम उस टॉपिक को भी यहाँ पर भी डिस्कस करने वाले हैं। ओके स्टूडेंट, यहाँ पे आप इसको लिख लीजिए।